चलिए बच्चों लोग, आज हम रिवीजन करते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ displacement current. ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके चैप्टर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का। इसको समझने के लिए यहाँ पर एक कैपेसिटर है, उसके साथ एक एसी सोर्स है। देखिए अगर हम बात करें एम्पियर सर्किटल लॉ की, तो ये कहता है B dot dl is equal to mu naught IC, मतलब कंडक्टिंग करंट, मतलब जहां पर भी वायर में से करंट है वहां पर मैग्नेटिक फील्ड मिलेगा अकॉर्डिंग टू this equation. तो यहां पर अगर मैं आयरन रखूंगा तो मैग्नेटिक फील्ड है, तो ये डिफ्लेक्ट होगा, यहां पर भी डिफ्लेक्ट होगा आयरन, यहां पर डिफ्लेक्ट नहीं होना चाहिए क्योंकि यहां पर किसी भी तरह का करंट नहीं है, बट फिर भी यहां पर प्रैक्टिकली देखा गया तो डिफ्लेक्शन हुआ। इसका क्या मतलब है कि यहां पर भी जरूर कोई ना कोई करंट है, उसी मिसिंग करंट को displacement current का नाम दिया गया। अब ये आता क्यों है, तो क्योंकि यहां पर एसी सोर्स लगा हुआ है, जैसे जैसे यहां पर प्लस बढ़ते जाते हैं, जैसे जैसे यहां पर माइनस आते जाते हैं, धीरे धीरे इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ते चली जाती है। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ रही है तो उसके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला देखिए क्या है, E equal to sigma by epsilon naught, क्योंकि इसकी वजह से मिला सिग्मा बाय 2 एप्सिलॉन not, इसकी वजह से भी मिला सिग्मा बाय 2 एप्सिलॉन, दोनों को जोड़ा तो ये आ गया। अब हमने यहाँ पर सिग्मा की जगह पर क्यू बाई ई लिखा because sigma surface charge density, फिर इसको डिफरेंशिएट किया तो dq by dt यही हमारे लिए करंट हो गया। और ये देखिए E into A that is the electric flux, यानी epsilon naught d phi E by dt, मतलब इलेक्ट्रिक फ्लक्स में होने वाले चेंज और एप्सिलॉन not he displacement current है। तो बस मैक्सवेल ने क्या किया कि एम्पियर के इस लॉ के अंदर एक और मिसिंग करंट को ऐड कर दिया जिसका नाम था displacement current. यानी अगर यहां डिफ्लेक्शन हो रहा है तो रिस्पॉन्सिबल कंडक्शन करंट है, और यहां अगर डिफ्लेक्शन हो रहा है तो displacement current है।